नमस्कार दोस्तों, पहली वीडियो में मैंने आपको हिमाचल प्रदेश में बाहरी राज्यों से आने पर पाबंदी के नियमों के बारे में जो संशोधन हुआ था उसके बारे में बताया था। इस वीडियो में मैं आपको हिमाचल प्रदेश में आने का ई रजिस्ट्रेशन भरना बताऊंगा, जिसको भरने के बाद ही आप लोग हिमाचल प्रदेश में एंट्री कर सकेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार फिर आप लोगों से गुजारिश है कि चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाल बटन दबाकर चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो को। वीडियो के ज़रिए आज हम आपको ई रजिस्ट्रेशन करना बताएंगे। चलिए दोस्तों, अब हम आ गए हैं एंट्री रजिस्ट्रेशन पोर्टल की वेबसाइट पर। जी हाँ, सबसे ऊपर आप देख सकते हैं covid nineteen e pass dot H P dot G O V dot in, यानी कि आपने गूगल पर सिंपल टाइप करना है ई पास एच पी गवर्नमेंट या कोविड नाइन्टीन ई पास रजिस्ट्रेशन। ये इस तरह के कीवर्ड्स कुछ भी आप गूगल पे टाइप करेंगे तो आप इस स्क्रीन पर पहुंच जाएंगे। जैसे ही आप इस वेबसाइट पर पहुंचेंगे covid nineteen e pass H P dot G O V dot in, तो इस पोर्टल पे आपको ये चार ऑप्शन दिखाई देंगे। सबसे पहला ऑप्शन है अंतर्राष्ट्रीय आवेदक, यानी कि कोई हिमाचल प्रदेश में प्रवेश के लिए या हिमाचल प्रदेश से बाहर जाने के लिए आपके पास अपने वाहन की व्यवस्था है तो कृपया यहाँ रजिस्टर करें। राज्य के भीतर आवेदक, ये भी यहाँ पर है और एक टॉपिक है। तीसरा है इंटरनेशनल एप्लीकेंट्स, यानी कि कोई विदेशी लोग आना चाह रहे हैं। और चौथा है बागवान ठेकेदार द्वारा अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी श्रमिकों का पंजीकरण। ये चार ऑप्शन आपके पास आ रहे हैं। इन ऑप्शनों में से जिस तरह का भी आपको रजिस्ट्रेशन करना है, अगर आप टूरिस्ट हैं या आप बिजनेस पर्पस से आ रहे हैं या आप श्रमिक हैं, तो आप तीनों में चारों में से कोई भी ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों हम इस वेबसाइट पर आ जाते हैं। ये इसी वेबसाइट का अगला पेज है। इस वेबसाइट में मैं आपको अब बता रहा हूं भरना। देखिए, सबसे पहले रिक्वेस्ट टाइप, रिक्वेस्ट टाइप में लिखा है coming into Himachal, within state crossing inter state barriers, going out and coming back to HP, round trip, यानी कि आप हिमाचल में आना चाहते हैं और हिमाचल से वापस जाना भी चाहते हैं, आपका राउंड ट्रिप है तो आप यहाँ क्लिक करेंगे। अगर आप कमिंग इनटू हिमाचल में क्लिक करना चाहते हैं तो कमिंग इनटू हिमाचल आप भर सकते हैं। तो दोस्तों अभी हम भर रहे हैं going out and coming back to HP, यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास है ट्रैवलिंग फ्रॉम, और राइट साइड में आपको दिख रहा है ट्रैवलिंग टू। ट्रैवलिंग फ्रॉम में आपको पूरी डिटेल अपनी सही तरीके से भरनी है, जैसा कि मैं आपको अगली स्क्रीन में बताने जा रहा हूं। दोस्तों, अब आप देखिए यहाँ पर लिखा आ रहा है ट्रैवलिंग फ्रॉम में डिस्ट्रिक्ट फ्रॉम, आप कौन से डिस्ट्रिक्ट में हिमाचल प्रदेश के जाना चाहते हैं। मैं यहाँ पे भर देता हूँ Shimla. तहसील, जो भी डिस्ट्रिक्ट की तहसील पड़ती है वो आप यहाँ तहसील चूज करें। जैसे मैं भर रहा हूँ Shimla रूरल। उसके बाद ब्लॉक एंड टाउन, आपका ब्लॉक कौन सा है, जो भी आपका ब्लॉक पड़ता है मैं यहाँ भर रहा हूँ मशोबरा। इसके बाद पंचायत एंड वार्ड, आप कौन सी पंचायत या वार्ड आपका पड़ता है वो आप यहाँ पे भरें। जैसे हम यहाँ भरते हैं थड़ी पंचायत, ये देखिए ये लिखा आ रहा है थड़ी पंचायत। तो आपको ये डिटेल पता होनी चाहिए कि आप जहाँ जा रहे हैं वहाँ का डिस्ट्रिक्ट, तहसील, ब्लॉक और टाउन और पंचायत क्या है। फुल एड्रेस यानी कि जहाँ आप जा रहे हैं वहाँ का फुल एड्रेस क्या है। तो आप यहाँ का फुल एड्रेस, जिस भी होटल में आप जा रहे हैं तो आप यहाँ पे अपने होटल का एड्रेस भी भर सकते हैं। जैसा आप देख सकते हैं मैंने फुल एड्रेस में होटल का नाम भर दिया है। इसके बाद हम नेक्स्ट भरेंगे ट्रैवलिंग टू। ट्रैवलिंग टू यानी कि आप कहाँ से आना चाह रहे हैं। जैसे आप दिल्ली से आना चाहते हैं या चंडीगढ़ से आना चाहते हैं, आसाम से आना चाहते हैं, कोई भी ऑप्शन जहाँ से भी आना चाह रहे हैं। जैसे मैं यहाँ दिल्ली भरता हूँ। दिल्ली के बाद डिस्ट्रिक्ट टू, कौन सा आपका डिस्ट्रिक्ट है, north Delhi, north east Delhi, north west Delhi, कोई भी आप भर सकते हैं। जैसे ही देखिए दोस्तों यहाँ एक इंपॉर्टेंट थिंग आपके सामने खुल गई है, ये है इंपॉर्टेंट प्लीज नोट, यानी कि ये आपको एक वार्निंग दे रहा है कि जो भी डिस्ट्रिक्ट्स या जो भी सिटीज रेड जोन होंगी या रेड जोन डिस्ट्रिक्ट फॉल्स हैं, वहां से आने के लिए आपको 14 दिन या 28 दिन का इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन रहना पड़ सकता है। ये इन्होंने विभाग ने एक आपको नोटिस जारी किया है, तो आप यहाँ पर इसको कुछ ना करें, ओके कर दीजिए। उसके बाद फुल एड्रेस, आपका एड्रेस क्या है, जहां से आप आ रहे हैं, जो भी आपके आधार कार्ड पे एड्रेस हो वो ही आप पूरा यहाँ पे एड्रेस भर दीजिए। जैसे मैंने यहाँ कोई भी एक एड्रेस भर दिया है। Next, name of single person, आपका नाम क्या है, आपका मोबाइल नंबर, आपका सन ऑफ, डॉटर ऑफ या वाइफ ऑफ, जो भी आप भरना चाहें। उसके बाद गवर्नमेंट आईडी प्रूफ, अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आधार कार्ड भरिए। गवर्नमेंट आईडी नंबर, जो भी आपका आधार कार्ड का नंबर है वो आप यहाँ भर दीजिए। उसके बाद कैटेगरी, यहाँ देखिए दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, क्वारंटीन एम्पेंटेड कैटेगरी है आपकी, एसेंशियल सर्विस के लिए आ रहे हैं या टूरिज्म से आ रहे हैं या अदर से आ रहे हैं, तो अभी हम बात करते हैं टूरिज्म की, क्योंकि काफ़ी लोगों के कमेंट से ये पूछा गया है कि टूरिस्ट हिमाचल में किस एंगल से आ सकते हैं, उनको रजिस्ट्रेशन में क्या भरना होगा। तो मैं आपको टूरिस्ट वाला रजिस्ट्रेशन ही भर के बता रहा हूं। यहाँ पे आपको टूरिज्म सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप यहाँ पे टूरिज्म को सेलेक्ट करेंगे तो आपके सामने कुछ नए ऑप्शंस खुल जाएंगे, जैसे सब कैटेगरी। सब कैटेगरी में भी आप टूरिज्म भर दीजिए। पर्पस, यहाँ पे आप टूरिज्म का पर्पस है तो आप सिंपल 80 कैरेक्टर में अपना लिख सकते हैं या खाली टूरिज्म भी भर सकते हैं। नेम ऑफ होटल बुक, अब देखिए यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज आ रही है, जिस भी होटल को आपने बुक किया है, मैंने आपको तीन कंडीशन ही बताई थी। पहला, आपका कोरोना का टेस्ट 72 आवर्स पहले की आपको रिपोर्ट चाहिए। दूसरा, आपको जिस होटल में आप जा रहे हैं वहां का कंफर्म वाउचर चाहिए मिनिमम 5 नाइट का। तो यहां पर देखिए डिटेल ऑफ स्टे, यानी कि जिस होटल में आप स्टे करना चाह रहे हैं उस होटल का नाम। तो यहां से ये बात क्लियर हो गई कि आपको होटल पहले से बुक करा के ही चलना होगा, आप अपनी मर्जी से होटल चूज नहीं कर सकते हैं। आपको जो भी चूज करना है आप ऑनलाइन पे जाके पहले से ही अपना सेलेक्टेड होटल चूज कर सकते हैं। तो देखिए जो भी है, मैंने यहाँ पर नेम ऑफ होटल में कोई होटल का नाम भर देता हूं, जैसे सिडार हाइट भर देते हैं। प्लेस ऑफ होटल, ये होटल कहाँ पर है, मैंने ये कोटी कर दिया, या यहाँ पर मैं शोगी करता हूं क्योंकि मैंने ऊपर भी शोगी ही भरा था। बुकिंग फ्रॉम डेट, आप कहां कब से आना चाहते हैं। सपोज that मैं 23 जुलाई की डेट भर देता हूं। बुकिंग टू डेट कि आप कब तक जाना चाहते हैं, सपोज that मैं 30 कर देता हूं। यहां पर देखिए एक चीज और इंपॉर्टेंट ये पूछ रहा है, choose file, upload recent COVID nineteen negative test report, यानी कि जो मैंने आपको बताया था कि कोरोना की रिपोर्ट आपको यहां अटैच करनी पड़ेगी। तो आप यहां चूज फाइल में जाइए और अपनी रिलेटेड जो भी आपकी रिलेटेड रिपोर्ट्स हैं वो आप यहां पर भर दीजिए। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट चलते हैं documentary address proof of place travelling from, यानी कि आपका यहाँ पे आधार कार्ड लगेगा। दोस्तों ये आधार कार्ड आप अपना लगाएं, यानी कि जिस नाम से आपने ऊपर ट्रैवलिंग के लिए भरा था, जैसे मैंने यहाँ जुगल किशोर राणा भरा था, तो आप यहाँ पे भी उन्हीं का आधार कार्ड लगाएं। Address proof of place travelling to, यानी कि जहां आप जा रहे हैं, तो यहां लगेगा दोस्तों आपका वाउचर, यानी कि जिस होटल में आपने कंफर्म बुकिंग कराई है यहां पर आप उस होटल का कंफर्म बुकिंग वाउचर को अटैच कर दें। जैसे कि मैं यहां एक किसी भी होटल का फॉर एग्जांपल एक बुकिंग वाउचर अटैच कर रहा हूं, ये मैंने कर दिया है अटैच। उसके बाद चलिए दोस्तों व्हीकल टाइप, यहां आपका कौन सा व्हीकल है, आप अपने व्हीकल को भरिए, व्हीकल नंबर जो भी आपका है वो भरिए, डिपार्चर डेट यानी कि आप कब चल रहे हैं, आप 23 में चल रहे थे, रिटर्न टू 30, वही डेट आप यहाँ पे भर दीजिए। नेक्स्ट, एडिशनल पर्सन एक्कोपेइंग, आपके साथ कोई और दो लोग भी यात्रा कर सकते हैं, यानी कि एक तो वो पर्सन हो गया जो पहले आपने जिनके नाम से आवेदन किया था, और दूसरा आप यहां कर सकते हैं एक या दो।
यानी कि यहाँ पे एक बात और क्लियर हो गई है कि अभी भी आपको रजिस्ट्रेशन करते समय केवल तीन लोग का ही रजिस्ट्रेशन हो पाएगा। अगर आप लोग किसी कारणवश से पांच लोग या छह लोग या सात लोग आ रहे हैं तो आपको दो बार रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो सबसे पहले हम पहले दो लोग भर देते हैं या एक लोग भर देते हैं। तो ऐसे ही आपको उनका नाम, उनका कोई भी मोबाइल नंबर, उनका एड्रेस प्रूफ, आधार कार्ड है, उनका जो भी आधार कार्ड नंबर है वो भरिए। वो भी कहाँ से कहाँ जा रहे हैं वो डिटेल आपको भरनी है। जैसे डिस्ट्रिक्ट Shimla था, तहसील इनका था Shimla रूरल, ब्लॉक इनका है मशोबरा, पंचायत इनकी है थड़ी यानी कि कोटी, या जो भी आप, जो भी आपकी पंचायत है वो आप भर सकते हैं। प्लेस जो भी आपका प्लेस है। और यहाँ पर दोस्तों आ गया है डबल टू डबल सिक्स, यानी कि एक एंटर नंबर है जो आपको इमेज दिखाई दे रही है, वो आप यहाँ पर अपनी भर दीजिए। भरने के बाद नीचे आपको ये चार ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। इसमें आपको सबसे पहले पे करना है कि have you been diagnose और टेस्टेड एज कोविड पॉजिटिव पॉजिटिव आप अपना कोरोना का टेस्ट करा के आए हैं तो यस कर दीजिए। उसके बाद are you travelling out to notified quarantine तो आप नहीं थे, नो कर दीजिए। और आप डाउनलोड आरोग्य सेतु ऐप, ये आपको ऐप अपने मोबाइल में डाउनलोड करना होगा, तो इसको आप यस कर दीजिए। ध्यान से देख लीजिए, पहला ऑप्शन है have you been diagnose और टेस्टेड एज कोविड पॉजिटिव, आपने जो रिपोर्ट कराई है क्या वो कोरोना पॉजिटिव की है, तो आप यस कर दीजिए। और दूसरे पे नो और तीसरे पे यस, और देन रजिस्टर्ड. जैसे ही दोस्तों आप यहां पर रजिस्टर्ड करेंगे तो आपके सामने एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप के लिए तौर पर एक एक्नॉलेजमेंट नंबर आ जाएगा। दोस्तों देखिए, जैसे ही आप इस फॉर्म को पूरा कंप्लीट करेंगे और यहाँ पर दी गई सारी सूचनाओं को ठीक से भरेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पर रजिस्टर्ड पर क्लिक करना है। जैसे ही आप रजिस्टर्ड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप आ जाएगी, जिस स्लिप पे एक नंबर लिखा होगा। उस नंबर को आप ये ना माने कि आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो गया है। दोस्तों क्या होता है, जैसे आप ये अपनी सारी इंफॉर्मेशन ट्रू भरेंगे, अपनी सारी डॉक्यूमेंट को यहाँ पर अटैच करेंगे, उसके बाद ये संबंधित डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर ऑफिस में जाता है और वहां पर इन सभी प्रूफ्स को वेरीफाई किया जाता है। उस समय में आधा घंटा एक घंटे तक भी लग जाता है। टोटल वेरिफिकेशन होने के बाद आपके संबंधित मोबाइल नंबर पर जो आपने मोबाइल नंबर भरा है उस पर एक लिंक आएगा, वहां से आपको रजिस्ट्रेशन की कॉपी डाउनलोड करके अपने मोबाइल में रख लेनी है, या आप उसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। और वो रजिस्ट्रेशन की कॉपी आपको अपने बॉर्डर से, जहां भी आप हिमाचल बॉर्डर पे क्रॉस करेंगे वहां पे आपको दिखानी होगी।
तो दोस्तों, ये था रजिस्ट्रेशन हिमाचल प्रदेश आने का, यानी कि अगर आप हिमाचल प्रदेश आना चाहते हैं तो इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म को भरना होगा। मेरा आपसे निवेदन है कि इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म को सच भरें, सत्य भरें और सही डॉक्यूमेंट लगाएं, क्योंकि इसी में आपकी भलाई है और पूरे प्रदेश की।